Hi friends, hello, welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? ओम नमः शिवाय दोस्तों। और आज जो है, आज की जो वीडियो है वो एक बहुत ही अच्छी वीडियो आप लोगों को लगने वाली है, क्योंकि आपके बहुत सारे सवालों के जवाब आज इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगेन दोस्तों, मुझे वाटर का फिर से ड्रीम आया है, जहाँ पे एक आ, देखा है मैंने कि आ, एक अगेन एक मकान है जिसमें पानी रिस रहा है, मैंने फिर से देखा है। और सेकंड थिंग, वहाँ पे मैंने उस मकान से ऊपर जाती हुई एक गली है जिसमें मैंने डॉग्स को देखा, ठीक है। इनफैक्ट एक डॉग जो था वो प्रोमिनेंट था और वो डॉग जो था वो बहुत गुस्से में लग रहा था, ठीक है। तो आ, जिन लोगों को थोड़ा भी कुछ फील होता है कि उनके रिलेशनशिप्स ठीक नहीं चल रहे या उनके इमोशनल हेल्थ ठीक नहीं है या फिर उनका फाइनेंशियल हेल्थ ठीक नहीं चल रहा है, फाइनेंसेस ठीक नहीं चल रहे हैं इस टाइम पे, तो प्लीज़ प्लीज़ थोड़ा एंसेस्ट्रल हीलिंग करिए, ओके। अपना थोड़ा सा चैरिटी का लेवल बढ़ाइए, चिड़ियों विड़ियों को खाना खिलाइए और कुत्तों को खाना खिलाइए, गाय कुत्ते को भोजन कराइए, ठीक है। एंड अगेन जो है अपना दिल जो है वो एकदम खुला रखिए और अपने एंसेस्टर्स को बहुत ज़्यादा प्यार से याद करिए। साथ ही साथ मैंने वीडियो जो दूसरे चैनल पर डाली है, मदर इश्यूज़ को अपने हील करिए, क्योंकि आपकी मून एनर्जी को हील करना आपके लिए बहुत ज़रूरी हुआ पड़ा है ये टाइम पे, ताकि आप जो कि आपके इम्पेंडिंग मतलब जो पेंडिंग जो आने वाले रीयूनियंस है उनके लिए आप अपने आप को पूरी तरह से प्रिपेयर कर पाओ। समटाइम्स होता है ना, आप लोग सोचते हैं कि इनर वर्क तो मैं पूरा कर रही हूँ लेकिन फिर मेरा reunion क्यों नहीं आ रहा है, इतने लंबे टाइम से हम कर रहे हैं, लेकिन आप मदर एनर्जी की तरफ ध्यान देना छोड़ देते हैं या नहीं दे पाते हैं वहाँ पे ध्यान। अपने मून एनर्जी को ठीक करिए प्लीज़। और ये तो था ड्रीम जिसके बारे में मुझे आपको बताना था। आ, मुझे अगर और इसके कुछ पीसेस याद आए, मतलब मुझे पीसेस में याद आ रहा है ये ड्रीम, तो टुकड़ों टुकड़ों में, तो अगर मुझे और कुछ याद आया, बिल्कुल क्लियरली याद आया, तो आ, मैं आप लोगों को फिर से कुछ कन्वे करूँगी मैसेज। अगेन जिन लोगों को पानी से बहुत डर लगता है, जिनको मानसिक अशांति बनी रहती है, जिनका फोकस नहीं होता है, कंसंट्रेशन नहीं होता है अपने काम पे, आ, उन लोगों को बहुत अच्छा सावन का महीना चल रहा है, तो शिव जी की बहुत आराधना करिए, ठीक है। जिनको फोकस की कमी हुई पड़ी है, क्योंकि कल ही एक डीएफ थी जो इतना अच्छा इन्हें वर्क करती थी और कल वो शिकायत कर रही थी कि कम से कम भी बीस से पच्चीस दिन हो गए उनका मेडिटेशन ही नहीं लग पाता है। तो अगर इस तरह का किसी को भी प्रॉब्लम है फोकस या कंसंट्रेशन से रिलेटेड, जिनका डाइजेशन थोड़ा बहुत ख़राब रह रहा है या ज़्यादा भी हो सकता है, सर में दर्द रह रहा है कॉन्स्टेंटली, पानी से जिनको डर लगता है, ठीक है, और जो है मान, मन में अशांति बनी रहती है, या जिनको एडिक्शंस की तरफ जाने का दिल करता है, हालाँकि उनको पता है कि एडिक्शन अच्छा नहीं है, लेकिन क्योंकि मन कमज़ोर है तो बार-बार करके मन उधर ही आपको पुल करता है। अगर इस टाइप का कुछ भी है, जो डिसकनेक्टेड फील करते हैं खुद को जर्नी से या अपने कनेक्शन से या जो है डिवाइन से अपने आप को डिसकनेक्टेड फील करते हैं, तो जब भी आपको लगे तो आप थोड़ा सा अपना जो है शिव जी की आराधना जो है वो बहुत ज़्यादा करिए इस टाइम पे, क्योंकि इट मीन्स आपका मून जो है वो वीक है, और क्योंकि आप सबको पता है कि शिव जी ने चंद्रमा को अपने सर पे धारण किया है, अपने शीश पे धारण किया है, तो ऑब्वियसली अगर आप शिव जी की आराधना करते हैं तो आपकी मून एनर्जी जो है वो हील होगी और आपका reunion जो है वो बहुत जल्दी से जल्दी फास्ट आ पाएगा आपके तक। तो यहाँ पे जो है ये बात मैं आपसे शेयर करना चाहती थी। एंड सेकंड थिंग, या इस पे एक डिटेल वीडियो मैंने दूसरा चैनल जो है the awaken soul उस पर बना के कल डाला है, तो वहाँ जाइए आप देखिए, अपनी मदर को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करिए, उनको उनके साथ अपना रिश्ता जितना हो सके सुधारने की कोशिश करिए। नो मैटर वहाँ कितना भी कड़वाहट भरा रिश्ता हो, बट उसको सुधारने की पहल करनी है आपको, आपको रिस्पेक्ट करना है, आपको उनके आशीर्वाद लेना है जितना हो सके। तो ये कुछ आपको वहाँ पे मैंने डिटेल में रेमेडीज़ वगैरह बताई हैं। सोमवार को आप ओम सोम सोमाय नमः का जाप कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है आप अपने मून एनर्जी को जो है हील कर सकते हैं। तो ये एक ब्रीफ में मैंने आपको बता दिया, डिटेल वीडियो अगर आपको देखना है तो आप दूसरे चैनल पे देख सकते हैं, the awaken soul पे। और चलिए दोस्तों, आज का वीडियो जो है वो मैं इस टॉपिक पे बना रही थी कि क्या होता है कि आप लोग जब मेरे पास सेशन के लिए आते हैं तो आप बार-बार पूछते हैं कि क्या रनर ऐसा बिहेव करता है मैम, क्या डीएम ऐसा बिहेव करता है, वैसा बिहेव करता है, क्या रनर जब रन करते हैं तो ऐसा करते हैं। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं एक वीडियो ही बना के डाल दूं आप लोगों के लिए कि रनर डीएम जो होता है वो किस तरह से बिहेव करता है, ताकि आप जो है यहाँ से अच्छी तरह से रेजोनेट कर सकें और अपने आंसर्स पा सकें। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जब तक आपका डीएम रन करता है, रनर एनर्जी में होता है, यानी कि आपकी एनर्जी भी यहाँ पे अनहील्ड होती है, आपका इनर वर्क उतना प्रॉपर अभी नहीं होता है, तब तक जब तक कि वो रनर रनर रन कर रहे होते हैं, रनर रन कर रहे होते हैं, तब तक वो आपसे अपने हर फीलिंग, अपने हर जो है अपडेट्स को छुपाने का प्रयास करेंगे।
यहाँ तक कि वो बैठे भी होंगे तो आप पाएँगे कि वो इधर उधर की फालतू बात ज़्यादा करेंगे, जबकि आप चाहेंगे कि वो अपने लाइफ का जो भी परेशानी है, क्योंकि क्योंकि आप लोगों के बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग टेलीपैथी होती है तो आपको ये तो पता होता है कि उनकी लाइफ में उथल पुथल चल रही है, आपको एनर्जेटिकली ये चीज़ पता होती है, लेकिन आप ना इंटरनली एक दिल से इच्छा होती है आपकी कि वो खुद ही आपसे कुछ शेयर करें, बताएँ, आपको आपसे अपनी परेशानी जो है वो बांटें, लेकिन ये जो है आपका ख्वाब अधूरा रह जाता है। पता है क्यों? क्योंकि वो आपसे ना कभी कुछ शेयर करना पसंद नहीं करते हैं। वो आपको अपनी लाइफ में आप पाएँगे कि कम से कम इन्वॉल्व, इवन उनके जो दोस्त होते हैं ना वो भी आपसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रखते हैं उनकी लाइफ में, ठीक है, उनके जो जानकार लोग होते हैं, लेकिन आपको सबसे कम पता होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि वो नहीं चाहते कि आप जो हैं बहुत ज़्यादा उनसे इमोशनली जुड़ पाएँ या वो आपसे बहुत ज़्यादा इमोशनली जुड़ पाएँ, तो वो उस इमोशनल डिस्कनेक्ट को मेंटेन रखना चाहते हैं ताकि आगे चल के ना आपको तो उनके नज़रिए के अनुसार, क्योंकि भाई उन्होंने देखा है, उन्होंने जाना है जो कुछ दुनिया की कंडीशनिंग, एज डिफरेंस हो सकते हैं, मैरिड अनमैरिड हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, अलग अलग फैमिली बैकग्राउंड्स हो सकते हैं, तो उनको जो है उनके जो है बुद्धि में ये बात फिट हो चुकी होती है कि भैया ये कनेक्शन कोई चलने वाला कनेक्शन तो है नहीं, तो क्यों किसी के साथ इमोशनली अटैच हुआ जाए जिससे कि कल को इनको भी दुख हो और मुझे भी दुख हो। यहाँ पे वो चेज़र के बारे में वो उनके हिसाब से वो चेज़र का ही भला सोच रहे होते हैं, ठीक है। तो वो चेज़र एनर्जी से कुछ भी ना आ, मतलब एक्सप्रेस करना या कुछ भी उनसे शेयर करना ज़रूरी, मतलब उनको लगता है कि इस डिस्कनेक्ट को मेंटेन रखना चाहिए ताकि कल को ना आप आप भी हर्ट ना हो और वो भी हर्ट ना हो जब आप लोग अलग होंगे, क्योंकि उनको तो ये पता है, उन्होंने दुनिया में देखा है कि ऐसे रिश्ते कामयाब नहीं होते हैं और ऐसे रिश्ते एक ना एक दिन टूटते ही टूटते हैं। तो इस तरह के जो कुछ भी उनके जो कंडीशनिंग है, जो अंदर की इंटरनल टॉक उनकी चलती रहती है ना, सेल्फ टॉक जो चलती रहती है, उसकी वजह से वो आपके साथ कुछ भी शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है उनको कंडीशनल लव पता है दुनिया का, अनकंडीशनल लव की उनको कोई नॉलेज नहीं है। लेकिन इधर जब आप अपना इनर वर्क स्ट्रॉन्ग करते हो, आपका इनर वर्क बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। जब आपका इनर वर्क स्ट्रॉन्ग होगा और आप जो है डिवाइन से कनेक्ट होंगे तो ऑब्वियसली आप अपने ट्विन फ्लेम से डिटैचमेंट में जाएंगे ही जाएंगे। और जब आप डिटैचमेंट में जाते हैं और इनर वर्क आपका अच्छा होता है और आप डिवाइन से अच्छी तरह कनेक्टेड होते हैं, तभी ये होता है कि आपका पर्सन जो है वहाँ पे हील होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जब वो हील होते हैं तो उनको फिर उनकी सोच धीरे धीरे टर्न होती है। उनको लगता है कि ये आ, माना कि दुनियावी तरीके से आ, अगर हम इसको सफल नहीं भी कह सकते हैं इस रिलेशनशिप को, तो क्या हुआ, हम अनकंडीशनली एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं तो जुड़े हुए हैं, ये आत्मा का रिश्ता है, मतलब इस तरह की बातें उनके अंदर भी आने लग जाती है। ठीक है, उनको फील होने लग जाता है कि ये फिज़िकली नहीं बल्कि सोल लेवल का कुछ है जो कि आपस में जुड़े हुए हैं और ये जो है अनडिनाएबल है। ये आ, वो कितना भी मुँह फेरना चाहें लेकिन उससे नहीं फेर सकते हैं। तो उनको यहाँ पे जो है धीरे धीरे अपने आप ही इंटरनली जब आपसे अनकंडीशनल लव डेवलप होने लगता है, आपकी सोल की प्योरिटी उनको दिखने लगती है, तो फिर वो आप आएँगे कि जिसको हम कहते हैं ना धीरे धीरे हील हो रहे हैं, तो आप फिर आके बताते हैं कि हाँ मैम, अब वो बात शेयर भी करते हैं ना, अपनी परेशानी भी बताते हैं। कई बार तो वो बहुत सारे डीएम एक स्टेप आगे जाके इतना तक भी बोलते हैं कि जब भी उन्हें कोई परेशानी होती है, कोई दिक्कत होती है, उनको अपनी डीएफ की ही याद आती है और वो वहीं पे जाना पसंद करते हैं, वहीं उन्हीं से बात करना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे जो है सेकंड पॉइंट स्टार्ट हो जाता है। जो मैंने अभी ये पॉइंट ख़त्म किया वहाँ से ही सेकंड पॉइंट स्टार्ट हो जाता है। क्यों वो अपनी डीएफ से ही शेयर करना पसंद करते हैं? क्योंकि देखिए उनकी लाइफ में कोई भी थर्ड पार्टी है, यहाँ पे जो सेकंड उनका ट्रेट है वो चालू हो जाता है। सेकंड ट्रेट ये है कि वो हर वक्त उनके लाइफ में, उनके लाइफ के बाहर मिलने वाली, दिखने वाली हर एक फीमेल से अपनी फेमिनाइन को हर वक्त उनके दिमाग में एक कंपैरिजन चलता रहता है। चाहे वो मिले हुए आपको उनसे दो साल भी हो गए होंगे ना, लेकिन उनको, उनके दिमाग में वो कंपैरिजन हर वक्त चलेगा। क्योंकि वो मतलब जो उन्होंने डिवाइन फेमिनाइन की जो प्योरिटी देखी है वो उनको जब उनकी लाइफ में जो कोई थर्ड पार्टी होती है उसमें वो ढूँढने की कोशिश करते हैं, फिर वो अनसक्सेसफुल हो जाते हैं, फिर वो अगेन किसी और में ढूँढने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो हर बार जो है अनसक्सेसफुल हो जाते हैं। हर बार वो अपनी डिवाइन फेमिनाइन को ही सबसे बेटर पाते हैं। और यही चीज़ होती है ना उनकी झुंझलाहट का कारण होती है। जो आप उनके चेहरे पे गुस्सा देखते हो ना, उनके, उनकी झुंझलाहट, उनका चिड़चिड़ापन देखते हो, ठीक है, वो इसीलिए होता है कि तुमको मैं पा नहीं सकता और तुम ही परफेक्ट हो, ठीक है, तुम्हारे जैसा कोई है नहीं और तुम ही मुझे चाहिए हो और ये इम्पॉसिबल है कि तुम्हें मैं पा लूँ। अब यहाँ पे आप उनकी दुविधा सोच के देखिए, वो रन ना करें तो और क्या करें। उनको क्लियर दिख रहा है थ्री डी में कि कोई, कोई भी तरीका नहीं है कि वो आपके साथ एक हो सकें, उनको जो लगता है, ठीक है, लेकिन still you are the one who is the perfect, ठीक है, you are the one who is the most loved person in their life, ठीक है, सबसे ज़्यादा मोस्ट लव्ड पर्सन आप हो, आप ही परफेक्ट हो, आपकी हर बात परफेक्ट है, आप स्पिरिचुअली भी हाई हो, आप फिजिकली भी अच्छे हो, आप जो है मतलब हर रूप में वो आपको दूसरी फेमिनाइन से बेहतर पाते हैं। You are intelligent, no matter what, उनकी थर्ड पार्टी कितनी भी खूबसूरत हो, लेकिन रिस्पेक्ट वो आप ही की करते हैं, आप ही से प्यार करते हैं, तो उनको ये चीज़ जो होती है वो और ज़्यादा और ज़्यादा चिढ़ाती है, और ज़्यादा रन करने को बोलती है। वो बोलता है कि चलो ठीक है, मेरे लिए यही ठीक है, मेरे नसीब में नहीं है, मुझे यही ठीक है, मुझे यही चलेगा। और फिर वो जो उसके साथ उनको डील करना पड़ता है वो चीज़ उनको और ज़्यादा और ज़्यादा जो है चिढ़ाती जाती है। चलिए नेक्स्ट जो है वो जब चिढ़ा देती है उनको, चिढ़ाती रहती है और उनको जो है कोई रास्ता भी नहीं दिख रहा होता, तब यहाँ से हमारा थर्ड पॉइंट स्टार्ट होता है कि रनर जो है वो नो मैटर what उन्होंने तो आपको ब्लॉक कर दिया ना सब जगह से, जो नंबर से आप कॉल करें, आप ट्राई करें, आ, वहीं से आप ब्लॉक कर दिए जाते हो, वहीं से आप ब्लैक लिस्ट में डाल दिए जाते हो, ठीक है। तो ये तो आपको दिखता है थ्री डी में कि बहुत ज़्यादा जो है इंसल्ट का लेवल, इंसल्टिंग बिहेवियर, हर जगह से ब्लॉक कर देना, हर जगह से आ, आपको रिमूव कर देना, ठीक है, अपनी डीपीज हटा देना और समटाइम्स थर्ड पार्टी के साथ अपनी बड़ी वो जो है चमकती दमकती डीपीज लगाना, आपको ये दिखाने की कोशिश करना कि जो है वो अपनी लाइफ में तो बहुत इंजॉय कर रहे हैं, तो इनडायरेक्टली वो आपको मैसेज दे रहे हैं कि जाओ और तुम भी अपनी ही ज़िंदगी जियो, क्योंकि हमारा कुछ नहीं बन सकता, तो हमें ये जो है मंजूर करना ही पड़ेगा, ये कुदरत यही चाहती है, ठीक है। तो वो आपको इस तरह से जो है तैयार करने की कोशिश कर रहे होते हैं, मेंटली प्रिपेयर करने की कोशिश कर रहे होते हैं, अपने आप से दूर करने की कोशिश करते हैं। ओके, तो ये है आपको जो थ्री डी में रियलिटी में दिखता है कि अब वो रन कर रहे हैं, अब वो इग्नोर कर रहे हैं, अब वो मुझे पूछ नहीं रहे हैं, मैं आ, वो तो दूस किसी और के साथ बहुत ज़्यादा ही हैप्पी हैं, ठीक है। तो ये तो है आपको जो दिख रही है three D reality, but the main reality is वो खुद अपनी कोई अपडेट आपको नहीं देंगे, ठीक है। इसलिए वो आपको जगह जगह से ब्लॉक कर देते हैं ताकि आप उन तक पहुंच ही ना सको, ठीक है। आपको आप आपके लिए वो नॉट रीचेबल होते हैं। लेकिन ये लिखवा के ले लीजिए कि वो हर जगह से आपको जो हर पॉसिबल वे से वो आपको स्टॉक कर रहे होते हैं। जिस टाइम पे आपको लगता है ना कि वो मूव ऑन कर गए हैं, उस टाइम पे वो हर पॉसिबल तरीके से आपको स्टॉक कर रहे होते हैं, आपकी अपडेट्स रख रहे होते हैं, आपका पता लगा रहे होते हैं, आपको आ, हर जगह पे चेज़ कर रहे होते हैं, लिटरली चेज़ कर रहे होते हैं। देखते हैं, आते हैं, आपकी डीपी देखेंगे, भाग जाएंगे, ठीक है। बट वो खुल के आपके सामने नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि उनको ये लगता है कि इसी में दोनों का भला है, आप क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है एक्सप्रेसिव हो गए थे, आप बहुत ज़्यादा लव में चले गए थे और उनको तो लगता है कि ये तो पॉसिबल नहीं है ऐसा कुछ, तो क्यों ना इस रिश्ते को यहाँ पे अभी इसी वक्त ही ख़त्म कर दिया जाए। इसी सोच के तहत ना वो आपको हर जगह से ब्लॉक करते हैं क्योंकि कुछ भी उनको पॉसिबल नहीं लग रहा होता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है कि आपको एनर्जेटिकली ये हमेशा आपकी इंट्यूशन बताती है कि आपके पर्सन आपको चेज़ कर रहे हैं, आपके पर्सन आपको देख रहे हैं, आपके पर्सन आपको स्टॉक कर रहे हैं, ठीक है। ये आप अगर अपने अंदर झांक के देखोगे तो आपको हमेशा ये चीज़ जो है कैच हो रही होती है, पता हो रही होती है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग है रनर और क्या करते हैं। रनर जो है जब वो देखते हैं तो वो क्या करते हैं कि उनका ये वाला बिलीफ और स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग होता जाता है कि आप एक अच्छी लाइफ डिज़र्व करते हैं, आप उनके साथ किसी तरह का कष्ट, किसी तरह का दुख डिज़र्व नहीं करते हैं और आपको सब कुछ जो है वो मतलब उनकी तरफ से वो बड़ा सेक्रीफाइस कर रहे होते हैं, वो सेक्रीफाइस कर देंगे और आपकी लाइफ जो है वो आज नहीं तो कल सेटल हो जाएगी, मूव ऑन हो जाएगी, ठीक है। उनका क्या है, वो मूव ऑन कर पाएँ कि ना कर पाएँ, वो तो सोसाइटी कंडीशनिंग के हिसाब से वो तो मेल हैं, उन्हें तो स्ट्रॉन्ग रहना ही पड़ेगा। वो इतना इमोशनल होंगे तो ऐसे पार नहीं पड़ेगी उनकी। तो इस तरह के सब सोच जो है वो महान सोच उनके अंदर चलती रहती है, सेक्रीफाइस और एंड ऑल that stuff, ठीक है। मैं जी लूँगा जैसे तैसे, लेकिन तुम मतलब नहीं जी पाओगी एंड ऑल that stuff ना। तो ये सब जब हो रहा होता है तो यहाँ पे वो क्या करते हैं फिर खुद को सूद करने के लिए, क्योंकि एनर्जी उनका पीछा नहीं छोड़ती है। यहाँ पे वो खुद को सूद करने के लिए, खुद को रिलैक्स करने के लिए आप पाएंगे कि या तो वो थर्ड पार्टी में चले जाएंगे, या तो अदर रिलेशनशिप्स में जाएंगे, या तो वर्क में अपने आप को इतना डुबा लेंगे कि उनके पास दो मिनट का भी टाइम नहीं होगा, या फिर जो है वो आ, और किसी एडिक्शन में, ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, किसमें भी जिसमें उनको रिलीफ मिलेगा। कई बार तो बहुत आगे जाके ड्रग्स वगैरह में भी पड़ जाते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉसेज में चल जाते हैं उसके थ्रू वो, लेकिन उनको परवाह नहीं है। उनको ये है कि उन्होंने जो कुछ किया वो ठीक किया, ठीक है। तो रनर के ये जो है कुछ ट्रेट्स मैंने आपको बताए हैं, ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं, मैम अदर रिलेशन में है, ये है, वो है। आज मुझे लगता है कि मैंने इन सारी बातों के बड़े समझा के आपको जवाब दिए हैं। यहाँ पे आपका जो स्टेप बनता है, अपनी एनर्जी जो आपको मैसेज वो पिक करिए जो एनर्जी आप तक पहुँचा रही है, ना कि वो जो फिजिकल रियलिटी में आपकी आंखें देख रही हैं, ठीक है। आप अपनी इंट्यूशन, आपकी इंट्यूशन अंदर से बोल रही होती है कि यू आर इनकम्पेरेबल, आप लोगों का यू आर इनसेपरेबल, लेकिन आप कभी उसको सुनने की पर, मतलब कोशिश नहीं करते हो। आप क्या करते हो, लेकिन वो तो डीपी तो बहुत अच्छी लगा रखी थी, लेकिन सोशल मीडिया पे तो ये वाले अपडेट्स थे, लेकिन मैंने तो उसके बारे में ये सुना है, लेकिन उसका दोस्त उसकी सहेली तो ये बता रही थी। तो ये जो होते हैं ये सब आपके जो है इल्यूज़न क्रिएट करते हैं यूनिवर्स एंजल्स, ताकि आप जो हैं उनसे डिटैच होके अपने अंदर जा सकें, आपको ये जो है फ्यूटिलिटी समझ आए, व्यर्थता समझ आए पीछा करने की, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी इंट्यूशन जो आपको बता रही है, प्लीज़ उसको सुनिए, ना कि उसको जो कि आपको दिखाया जा रहा है। यही तो आपका टेस्ट है, यही तो आपके असेंशन का टेस्ट है कि आप कितना असेंड हुए हैं, हुए भी हैं कि नहीं हुए, या अभी तक वही सब लो वाइब्रेशन में है। तो यही तो आपका टेस्ट है यूनिवर्स की तरफ से, और इसी में आप बार-बार करके अपने आप को फेल कर लेते हो, ठीक है। तो इस तरह के सवाल जो हैं वो करने की बजाय अपने एनर्जी को अप लाइए, ऊपर लाइए, और अपने आप को इतना जो है बनाइए कि आपके मैस्कुलिन आपको चेज़ करे, ना कि आपसे रन करें, ठीक है दोस्तों। तो मुझे लगता है मैंने एक अच्छा डिटेल वीडियो बना दिया है इस टॉपिक के ऊपर, एंड I think कि आपको ये बहुत हेल्पफुल होने वाला है, और मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को बहुत सारे जवाब यहाँ से मिल, मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आ, यहीं पे इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much for listening और बाय।